मूवी के स्टार्टिंग में हमें कपल को देखते हैं लड़की का नाम था डैनी और लड़की का नाम था मैलनी मूवी में उनके शॉर्ट नेम हमें बताया किया डैन और मेल दोनों एक दूसरे के साथ लिव इन रिलेशनशिप में थे एक दूसरे से वो बहुत प्यार करते है वो दोनों अपने आपको बहुत लखी बानते है कि एक दूसरे से मिले पर अभी भी उनकी शादी नहीं हुई है वो एक दूसरे के साथ 6 सालों से रह रहे थे डान एक म्यूजिक रिकॉर्ड कमपनी में इंटर्शिप कर रहा था और मेल अपनी ग्राइज़ेशन कर रही थी डान बहुत अच्छा था पर हो काफी प्रैक्टिकल था उसके ऑपोजिट मेल बहुत इमोशनल है वो अपने ड्रिम्स के साथ कभी भी कॉंप्रमाइज ना करने वाली लड़की है उसे लगता है कि इस मतलबी दुनिया में प्यार को हाइस प्रायोरिटी देनी चाहिए अब हम देखते हैं कि डान और मेल ये दोनों अपने बेड़ पर थे कडल कर रहे थे नेकसिन में मेल अपनी दोस्तों के साथ पार्टी में गई हुई थी वहाँ पर सब लोग बहुत ड्रिंग करते हैं मेल की एक फ्रेंड ने भी बहुत जादा ड्रिंग कर ली थी मेल की फ्रेंड अब ड्रंग होने की वज़े से ड्राइव नहीं कर सकती थी अगर उसने क्या तो पुलीस या किसी और प्रॉलम का सामना उसे करना पर सकता था वो फिर मेल से कहती है कि प्लीस मुझे घर पर छोड़ दो मेल फिर उसे घर पर छोड़ देती है और फिर अपने घर पर चली जाती है वहाँ पर डैन सोया हुआ था मेल उसके पास बेट पर आ दिया मेल ने भी थोड़ा सा ड्रिंक किया था और इसी वज़े से डान को बियर की बदबूस पर आके उसे बुछता है कि तुम घर कैसे आई मेल बताती है कि मैं खुद ड्राइव कर कर आई मेरी फ्रेंड बहुत जादा ड्रंक हो गई थी तो उसे मैंने पहले घर पर छोड़ दिया और इसके बाद में घर पर आई डैन को इस बाद पर गुसा आ जाता है कि तुमें खुद की सेफटी के बारे में ज़रा सोचना चाहिए इस तरीके से ड्रंक होकर ड्राइव तुमें नहीं करना चाहिए था डैन का इस तरीके से घुसा हो जाना मेल को पसंद नहीं आता वो अपनी खुद की साइट लेकर उसे सब कुछ एक्स्प्रेंट करना चाहती थी उन दोनों में फाइट हो जाती है मेल फिर अपनी कार कीज लेकर वहां से बहार जाने लगके डैन उसे रोकने की कोशिश कहता है डोनों की बीच के लड़ाए में गलती से मेल उसे धक्का मार देती है डैन दीवार से टकरा गया और उसके सर से खुन निकलने लगके मेल को अपनी गलती का एहसास होता है वो गिड़ गिड़ा कर उसे सौरी कहने लगती है इसके बाद उसे हॉस्पिटल में लेकर गई वहाँ पर सब पूछताज करने के बाद उसकी ट्रीट में स्टार्ट होती है उसे ज़रा observation में रहना पड़ता है सुबह और ठीक हो गया था तो फिर अपने काम पर हो चला जाता है डैन के साथ उसके workspace में एक लड़की काम करती है उसका राब में Amanda वो बहुत ही friendly थी क्योंकि डैन के साथ वो हमेशा काम करती थी हमेशा हो मिलते जुलते रहा करते थे डैन अपने काम पर गया तो वहाँ पर भी उसे Amanda मिली बातों बातों मैं Amanda उसे बुछती कि तुम्हारे सर पर क्या लगा डैन जो भी वहा था इस बात को चिपाना चाता था पर Amanda इस बात पर जोर डालती है उसे बता देता है कि मेरी गल्फरेंड के साथ मेरी लड़ाई हो गई थी और एक्सिरेंटली मुझे यह लग गया Amanda उसे कहती है कि तुम्हारी गल्फरेंड के वारे मुझे बता डैन कहता है कि लास्ट सिक्स एयर से हम दोनों रिलेशनशिप में है कल यह चोट लगी थी तो पूरी रात हो मेरे साथ हस्पिटल में ही थी Amanda इस बात पर उसे पुछती है कि अगर तुमने मेल को पुछ किया होता और या फिर उसे चोट लगी होती है तो क्या इतनी ही चीज़े सारी नॉर्मल रहती है जिस तरीके से तुम उसे माफ कर रहे हो क्या वो भी तुम्हें माफ करती है डैन इस बात पर गया था कि मुझे नहीं पता Amanda डैन को फिर होने वाली एक fun meeting के लिए invite करती है फिर वो अपने काम के लिए वहाँ से चली गए अगले सीन में हम देखते है कि एक primary school के class हमें दिखाया जाता है वाट teachers सब बच्चों को greet करते हो कहती है कि आपकी एक new teacher आई है मेल अप primary school में join कर रही थी वो सब को बहुत अच्छी दरीके से treat करती है और बच्चों के साथ भी वो अच्छी दरीके से खूल मिल गई इसके बाद हम Dan को उसके कलीक के साथ देखते है सब लोग कह रहे थे कि एक show देखने के लिए वो Brooklyn जा रहे है इसके लिए सब लोग बहुत ही excited थे नेक्स हम देखते है कि मेल अपने friends के साथ पार्टी में गई हुई थी उसके एक दोस उसे बात कर रही थी बातों बातों मैं Dan के वारे में उसे बात करने लगती है वसे गहती कि कैसे कोई लड़की इतने सालों तक एक ही लड़की के साथ रह सकती है क्या है सब बोरिंग नहीं हो जाता वो घह रही थी कि एक concert में मैंने Dan को देखा था उसकी friend ने उसे wave किया था मगर Dan ने उसे कोई भी response नहीं दिया Dan की वज़े से उसे बहुत ही weird लगा था नेक्सिन में हम देखते हैं कि Dan जिस record company में काम करता है उसके head उसे बात कर रहे थे Dan जिस तरीके से काम कर रहा था ये काम उन्हें बहुत पसंद आ रहा था वो उसे एक important project की जिम्हेदारी देते है इन सारी चिजों की वज़े से Dan को आगे चलकर बहुत benefit हो सकता था बात में हम देखते हैं कि सब लोग मिलकर land and जलाते हैं वहाँ का environment बहुत ही अच्छा हो गया था और सब लोग बहुत enjoy कर रहे थे next day मेल अपने laptop पर adult videos देख रही थी अपना interest वो बाहर लेने की कुशिश कर रहे थी तब वहाँ पर Dan आ जाता है उसने काफी drink किया हुआ था डैन मेल के पास आ जाता है और उसे cuddle करता है मेल उसे कहता है कि क्या तुमने आज बहुत enjoy किया डैन उसे कहता है कि किस तरीके से record company की head उसे appreciate कर रहे थे उसने जो new record बनाया था कहता है कि तुम्हें हो सुनना चाहिए इस सुनाने के लिए मेल का laptop लेने की वो कोशिश करता है मेल उसे laptop देने से मना कर रहे थी और कहती कि record हम कल सुन लेंगे डैन जित करता है कि हमें record आज ही सुनना चाहिए वो मेल के हथों से laptop छीन लेता है वो ओपन करता है तुम्हें adult वीडियोस देख रहे थी डैन एक्षेप्ट करता है कि वो भी देखता है यह सब वो जादा सीरियस से लेता नहीं एज़ा फन देखता है इसमें कोई बुरी चीज नहीं है बस यह कभी-कभी ज़रा वियर्ड हो जाता है उसे इंटरेनिंग लगता था और इसी वज़े से देखा करता था इसके बाद द डैन को बहुत ही अच्छा लग रहा था डैन फिर मेल को किस करता है पर मेल ने स्मोकिंग की थी यह दैन को पसंद नहीं आता उसे स्मोकिंग बंद करने के एडवाइस देता है बाद में देखते हैं कि डैन अपनी मदर के साथ बात कर रहा था तो कह रहा था कि उसकी इंटर सिर्व अपने girlfriend के प्यार में ही खोया ना रहे, सिर्व उसके पीछे ना रहे, खुद पर भी focus करे, जब यह सब बाते Dan की चल रही थी, तब वहाँ पर mail आ गए, वो ज़रा late हो चुकी थी, क्योंकि स्कूल के बाद कुछ parents अपने बच्चों को लेने के लिए नहीं आए थे, तो उनके आने तक उसने wait किया था, इसके बाद वो खाना खाने के लिए चले जाते है, बाद में घर पर आकर Dan और mail साथ में टिवी शो देख रहे थे, Dan mail को कहता है कि मेरी कलिक Amanda ने उसकी pool party में हमें invite किया है, हमें वहाँ बर जाना चाहिए, mail को वहाँ बर नहीं जाना था, Dan उसे काफी जित करता है कि तुमें साथ में चलना चाहिए, Dan की जित पर फिर वो राजी हो जाती है, उसे promise करता है कि अगर तुमें वहाँ पर अच्छा ना लगे, तो थोड़ी दिर में हम वहाँ से जा सकते हैं, plan के according फिर Amanda और उसके office के कलिक सब मिलकर बहुत मज़े करते हैं, pool में games खेलते हैं, थोड़ी दिर में मेल डैन को कहती है कि अब हमें घर पर चलना चाहिए, उसे अच्छा नहीं लग रहा था, डैन उसे कहता है कि यहाँ पर सब लोग बहुत enjoy कर रहे हैं, तुमें भी हमारे साथ मज़े करने चाहिए, मेल इस बात के लिए मना कर देती है, डैन फिर बीच का रास्ता निकालता है, कहता है कि थोड़ी दिर तक में यहाँ पर रुखता हो, तुम अगर जाओ तो घर पर जा सकती हो, मेल फिर घर पर जली जाती है, उसके जाने के बाद थोड़ी दिर में सब लोग वहाँ से जाने लग गए, एमेंडा और डैन यह दोनों ही थे, एमेंडा अपनी परसनल चीज़्ों के बारे में डैन से बात कर रहे थी, वो लंबे टाइम तक किसी के साथ physical relationship में ना रहे नहीं रह सकती, वो किसी एक ही इंसान के साथ physical relationship में long time तक नहीं रह सकती, उसे हमेशा कोई नया पार्टनर अच्छा लगता है यह जब वो बात कर रहे थे तो दोने एक दूसरे के करीब आने लगते है एमेंडा डैन को खिस कर लेती है थोड़ी दिर में डैन रुख जाता है उसे अपनी गलती का हैसास हुआ वो एमेंडा से इस गलती के लिए माफी माँगता है एमेंडा उसे गयती है कि हम दोनों बहुत यच्छे फ्रेंड्स है वो नहीं जाती कि कि किसी भी बात की वज़े से उनकी फ्रेंड्शिप में कोई प्रॉल्म आये वो कहती है कि तुम्हें सौरी कहने की कोई जरूरत नहीं है डैन फिर वहाँ से निकल कर डारेगली घर पर आ जाता है और सो गया उटकर फ्रेश होकर वो ब्रेकफास के लिए कुछ बना रहा था ब्रेकफास लेकर वो मेल के घर पर जाता है वो सो रही थी तुसे वो जगा देता है मेल उसे गहती है कि कल राट तुम घर पर क्यों नहीं आ आए थे डैन गहता है कि मैंने तुम्हें मैसेज किया था पर तुमने शायद देखा नहीं होगा मैं तुम्हें डिस्टब नहीं करना चाता था मेल ब्रिक्फास्स करती है और दोनों बाती करते है उससे बुच्छती है कि क्या मेरे जाने के बाद वहाँ पर कुछ हुआ था डैन गहता है कि कुछ भी नहीं हुआ डैन गहता है कि मैं बेवकूफ हो तुम्हें वहाँ से जाने के लिए कि एकर में खुद रुक गया मुझे तुम्हारे साथ वहा मुझे तुम्हारे साथ घर पर आना चाहिए था इसके बाद हम देखते हैं कि डैन और मेल तोनों साथ में अपनी फ्रेंड की पार्टी में आये हुए थे वह बहुत एंज़ा कर रहे थे मेल को एक कॉल करना था और इसके लिए डैन का फोन वो लेकर पार्टी के शोर से जरा दूर जाती है वहाँ फोन में देखती है कि एमेंडा का मैसेज आये हुआ है वो कल रात के किस के बारे में उसे कह रही थी इस मेंडा ने कहा था कि कल रात के बारे में वो भूल नहीं पा रही ये देखकर मेल काफी कुस्ता हो जाती है फोन वो डैन को वापस कर देती है उसे बहुत भला बुरा कहकर वहाँ से जाने लग गए डैन को मेसेज के बारे में कुछ भी पता नहीं था वो बुचता है कि हुआ क्या है पर मेल कुछ भी नहीं कहती वो बाहर निकल जाती है डैन भी उसकी बीचे-बीचे बाहर आया है दोनों के बीच में लड़ाई हो गई थी मेल इसमें काफी शोर मचा रही थी डैन उसे कंट्रोल करने की कोशिश करता है शोर होने के वज़य से पास के पुलीस उनके पास आ जाते है वो देखते है कि मेल रो रही थी और शोर मचा रही थी डैन उसे कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था पुलीस को लगा कि डैन उसके साथ कुछ गलत कहरा है तुसे वह अरेस्ट कर लेते हैं उसे अपने कार में बिटा कर लेकर गए मेल वहाँ पर सिर्फ रूर रही थी डैन उसे कह रहा था कि पुलिस को समझाओ कि ये कोई भी क्राइम नहीं है पर मेल वहाँ सिर्फ खड़ी होती है कुछ भी कहती ही नहीं पुलिस फिर उसे लेकर चले जाते है वहाँ पर खड़े होकर मेल को रियलाइज होता है कि उसने पुलिस को कहना चाहिए था कि उसका बॉइफरेंड है, कुछ भी उसने उसके साथ गलत नहीं किया है अपनी गलती उसे रियलाइज होती है वो फिर पुलिस स्टेशन आके और वहाँ पर इंक्वाईरी करती है उनसे बुछ थी कि डैन को कब छोड़ेंगे अब 24 अवर्स तक तो डैन को वहाँ पर रहने ही था पूरी राट डैन को वही पर गुजरनी पड़ती है सुबह होने पर उसे कुछ पेपर वक दिया जाता है और इसके बाद उसे छोड़ देते है वहाँ पर मेल भी आई होई थी मेल से जो गलती हो गई इसके लिए उसे बार-बार सोरी कहती है डैन अभी उससे कुछ भी बात करने की मूड में नहीं था वो गयता है कि मुझे घर पर ड्रॉप करतो डैन जब अपने काम पर गया तो उसे वहाँ पर एक न्यूज मिलती है उनकी कमपनी नियॉक में एक न्यू ब्रैंच ओपन कर रही है वहाँ पर उने एक बहुत ही इंतुजियस्टिक और एक अच्छा इंप्लॉई चाहिए जो ये सारी रिस्पॉंसिविलिटी निभा पाए डैन इस बात से बहुत ही खुश हो जाता है क्योंकि उसे चूज किया गया था इस बात की वज़े से बहुत हो जाता है और अमेंडा को बताता है वो फिर उसके साथ डिनर करने के लिए चाता है पैरलल में मेल बहुत ही दुखी थी कि डैन के साथ उसकी इतनी बड़ी लड़ाई हो गई है डैन उसका फोन भी रिसीव नहीं कर रहा था मेल की फ्रेंड अब उसका मूड अच्छा करने के लिए उसे पार्टी में लेकर जाती है वहाँ सारे फ्रेंड्स के साथ उसका मूड अच्छा हो जाता है सब फ्रेंड्स मिलकर काफी मज़े करते है मेल ने भी बहुत जादा ट्रिंक कर लिया था वो खुद अपने पेरों पर चल भी नहीं पा रही थी उनकी ग्रूप में से विर एक लड़का उसे उसके घर पर छोड़ने के लिए लेकर आता है वो लड़का उसके नशे में होने का फायदा उठाने की कोशिश करता है उसके साथ physical होने की कोशिश करता है पर male उसे उसके उपर से हटा देती है वो लड़का फिर वहाँ से चला गया सुबा होने पर male ने realize किया कि कल रात क्या हुआ था और इस बात से वो बहुत disturb हो जाती है वो Dan को call करकर उसके पास बुलाती है Dan भी जल्दी से उसके पास बोच गया उसे सहारा देता है male को बहुत अच्छा लगता है Dan बाद में फिर उसे जो promotion मिला था इसके बारे में अपनी मदर को कहता है उसकी mom उसे बताती है कि अगर मैं अपनी life में पीछे जा सकती है तो बहुत सारे जो decision मैंने गरत लिये थे उसे मैं सही कर पाती बहुत सारी opportunities को मैंने छोड़ दिया था उसे advice करती है कि तुमें अपनी life में हमेशा आगे बढ़ना चाहिए opportunities को इस तरीक से जाने ने देना चाहिए हर एक चीज़ तुमें सही करनी चाहिए इसके बाद डैन फिर मैल को अपने new york के job के बारे में बताता है ये सुनकर मैल ज़रा disturb हो जाती है वो बुछती है कि फिर हमारी relationship का क्या होगा डैन कहता है कि वहाँ बर मैं सिर्फ एक साल के लिए जाने वाला हो तब तक हम long distance relationship try कर सकते है बहुत सारे लोग के करते है और हम भी कर सकते है इसमें कुछ बुरी बात नहीं है मैल इस बात पर बहुत गुस्सा हो जाती है कहती है कि तुमें हमारी relationship के बारे में कुछ भी feeling से नहीं है डैन उसे समझाता है कि ये job उसके लिए कितना important है मैल उसे कहती है कि तुम selfish हो उसे बहुत कुछ बोलने लग गए वो बहुत गुसा करती है दोनों के विज़ें फाइट हो गए और डैन फिर बहाँ से चला जाता है हम देखते है कि मेल डैन को काफी बार call करने की कुशिश करती है पर डैन ये receive नहीं करता एमेंडा डैन के घर पर आई हुई थी डैन बहुत ही sad था वो एमेंडा की नस्दिक आ जाता है और एमेंडा भी उसका साथ देती है दोनों इक दुसरे के करीब आक है और इसके बाद वो intimate हो जाता है मेल डैन को काफी टाइम से call कर रही थी वो फिर डैरेकली डैन के घर पर आके वो देख देख की एमेंडा और डैन ये दोनों intimate हुए है इस बात से वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है वहाँ से रोते हुए वापस चली के डैन उसे मनाने के लिए उसके घर पर जाता है इससे उसे चोटा जाती है बाद में उसे वो हॉस्पिटल में लेकर गई थी उसके जगने का मेल उसके बेड़ के पास वेट कर रही थी जैसे उसे होश आता है तो मेल उसे सौरी कहती है दोनों एक दुसरे से माफी माँगते है डैन कहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ मेल भी कहती कि मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ डैन ने कहा कि अब मैं नुई यॉक नहीं जाना चाहता मैं तुमसे ब्रेक अब नहीं कर सकता मुझे तुम्हारे साथ ही रहना चाहिए मेल कहती कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए तुम हमारे लिए इतना बड़ा sacrifice नहीं कर सकते है डैन एक करने के लिए हा कह रहा था मेल फिर उसे बुछती है क्या तुम मुझसे वादा कर सकते हो पूरी जिंदगी मेरे साथ ही घुजारोगे इसी वज़े से उसे मना कर देता है मेले बाद समझ जाती है और फिर वहाँ से चली जाती है इसी के साथ ये मुवी एंड हो जाती है अगर आपका इस्प्रेशन अच्छा लगता है तो प्लीस लाइक और गमेंट ज़रू कर दीजएगा बहुत सारे मुवीज लेकर आते रहते हो तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल लाइक ज़रू को दोने मत भूलेगा हम फिर इसे मिलेंगे और इनमों के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये